Welcome to gk Prince Academy. Gk Prince Academy में आप सभी का स्वागत है। तो आज ये एनटीपीसी जीके के क्वेश्चन जो पिछले बीस वर्षों में पूछे गए हैं, जितने भारत एवं विश्व के भूगोल से संबंधित क्वेश्चंस हैं, लगभग इसमें पचास क्वेश्चंस को मैंने लिया है, जो कि आपके एनटीपीसी और group d के एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग प्लीज़ पूरा देखिएगा इस वीडियो को, और अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, तो इसका ये छठा सीरीज है। इसके पहले पांच पार्ट आ चुके हैं, जिसमें बायो के क्वेश्चंस और पॉलिटी के क्वेश्चन और कंप्यूटर के क्वेश्चंस हो चुके हैं। ठीक है, एक पार्ट हिस्ट्री का भी बना है जिसमें पचास को प्लस क्वेश्चन लिए गए हैं। मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित जिसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पांच पार्ट आ चुके हैं, जो कि आप लोग उसको भी देख लीजिए, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये छठा पार्ट है जिसमें भूगोल से मैंने पचास प्लस क्वेश्चन लिया है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, तो आप लोग देखिए इन तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि क्षुद्र ग्रह किस ग्रह के बीच देखे जाते हैं, किस किस ग्रह के बीच? तो ये जो देखा जाता है वो मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में देखे जाते हैं। ठीक है, आंसर इसका मंगल और बृहस्पति ग्रह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो तुलबुल परियोजना जो है झेलम नदी पर स्थित है। ठीक है, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह का क्या नाम है? सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह का नाम है शुक्र। ठीक है, सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर पेपर के हैं, जो कि पिछले बीस वर्षों में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और अगर सेशन पसंद आया तो आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा तो शेयर भी करिएगा अपने दोस्तों में। ठीक है, तो जो लोग चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया अपडेट्स लेने के लिए। क्वेश्चन नंबर चौथा है, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह भुवनेश्वर में स्थित है। भुवनेश्वर कहाँ? उड़ीसा की राजधानी है। ठीक है, उड़ीसा के वर्तमान सीएम उनका नाम है नवीन पटनायक, और उड़ीसा के राज्यपाल का नाम है गणेशी लाल। ठीक है, उड़ीसा में नेशनल पार्क है सिमलीपाल नेशनल पार्क, और दूसरा नेशनल पार्क है भीतरकनिका नेशनल पार्क। ये दो नेशनल पार्क हैं जो कि उड़ीसा में स्थित हैं, तो इम्पोर्टेंट है। उड़ीसा में एक चिल्का झील है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, मकाऊ की मुद्रा को क्या कहा जाता है? तो मकाऊ की मुद्रा को पटाखा कहते हैं। ठीक है, पटाखा मकाऊ की मुद्रा का नाम है मकाऊ। दक्षिण अमेरिका में चरागाह को क्या कहते हैं? तो दक्षिण अमेरिका में चरागाह को पंपास कहते हैं। ठीक है, पंपास घास जो है संबंधित है, ये दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है, तो वहाँ पर चरागाहों को पंपास ही कहा जाता है, उसी से उस घास का नाम भी लिखा गया। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। सुंडा जल डमरू मध्य किन द्वीपों के बीच स्थित है? जावा और सुमात्रा के बीच जो जल डमरू मध्य उसे सुंडा नाम दिया गया है, सुंडा नाम। ठीक है, इंडिया हाउस कहाँ पर स्थित है? इंडिया हाउस लंदन में स्थित है। इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि इसका नाम इंडिया हाउस है, तो आप लोग समझे कि ये इंडिया में ही होगा, लेकिन ये लंदन में स्थित है। ठीक है, इसका जो है अवस्थिति है लंदन है। मोनेजाइट जो है किसका अयस्क है? तो ये थोरियम का अयस्क होता है मोनेजाइट।
गरसप्पा जग जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शरावती नदी पर स्थित है। जो कि पूछा गया गरसप्पा जोग जलप्रपात कहाँ पर थे? शरावती नदी पर स्थित है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानसरोवर झील कहाँ पर स्थित है? तिब्बत में स्थित है। वन लाइनर क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर किस की नदी के तट पर स्थित? तो विजयनगर जो है वो तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। आंसर इसका तुंगभद्रा नदी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, बांग्लादेश में गंगा नदी को क्या कहा जाता है? तो बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नदी से नाम से जाना जाता है, ठीक है। बांग्लादेश की राजधानी का नाम है ढाका और बांग्लादेश की मुद्रा का नाम है टका, ठीक है। बांग्लादेश में इस समय वर्तमान सीएम पीएम है, उनका नाम है शेख हसीना। हाथी गुफा मंदिर, हाथी गुम्फा मंदिर ये होना चाहिए, हाथी गुम्फा मंदिर उसका नाम है हाथी गुम्फा। हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है? तो ये जिसे खारवेल ने बनवाया था, ठीक है। हाथी गुम्फा किसने बनवाया था? खारवेल ने। ये भी कोई एक क्वेश्चन है कि हाथी गुम्फा किस राज्य में स्थित है और इसे किसने बनवाया था? खारवेल ने बनवाया था और ये उड़ीसा राज्य में स्थित है, ठीक है। गोकाक झरना, गोकाक झरना जो है ये बेलागावी कर्नाटक में स्थित है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास पूछा गया कितने किलोमीटर? तो बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, देश का सबसे बड़ा बंदरगाह न्हावा शेवा जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई में स्थित है। लोहे का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? तो हेमेटाइट अयस्क से किया जाता है लोहे का निष्कर्षण, ठीक है। सिनेबार किसका अयस्क है? तो पारा का सिनेबार अयस्क, ठीक है। पारा के अयस्क का नाम है सिनेबार। मिट्टी का कटाव का मुख्य कारण पारा की अधिकता से जानते हो मिनीमाता रोग होता है, मिनीमाता रोग। ये क्वेश्चन पूछा गया है। मिट्टी के कटाव का मुख्य कारण है जंगलों का काटना या जंगलों का कटना। जापान की करेंसी का क्या नाम है? तो एन नाम है, ठीक है। जापान की राजधानी का नाम है टोक्यो। पूछा गया क्वेश्चन कि जापान की करेंसी का क्या नाम है? एन। बिहू किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ये असम का है, ठीक है। बांगड़ा भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो ये सतलुज नदी पर है भाखड़ा नांगल बांध। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो यह कर्नाटक में। कर्नाटक में और राष्ट्रीय उद्यान उनका नाम है अंशी, अंशी राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अंशी, बांदीपुर, बन्नरघट्टा, कुद्रेमुख, बन्नरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान और एक नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। तो इतने आ, सारे पांच राष्ट्रीय उद्यान जो है पाए जाते हैं कर्नाटक में। सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में स्थित? सरदार सरोवर परियोजना जो है गुजरात में स्थित है।
पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का मिलन स्थल को क्या कहते हैं? नीलगिरी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कौन सा अभ्यारण्य जो है भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य? तो यह है नागार्जुन सागर श्रीशैलम अभ्यारण्य जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है। यह सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है भारत का। भारत की जलवायु कैसी होती है? तो भारत की जलवायु जो है उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु होती है। कपास के लिए आदर्श मिट्टी कौन सी होती है? तो काली मिट्टी होती है कपास की, खासकर महाराष्ट्र में पाई जाती है काली मिट्टियाँ। विश्व में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील है, ठीक है। काला पैगोड़ा कहाँ पर स्थित? काला पैगोड़ा जो है कोणार्क में स्थित है, उड़ीसा। अल्बेनिया देश की, अल्बानिया देश की राजधानी का क्या नाम है? तिराना। तिराना अल्बानिया देश की राजधानी का नाम है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत क्या कहलाती है? तो क्रोड कहलाती है, क्वेश्चन पूछा गया है। सुएज नहर किस सागर को जोड़ती है? तो सुएज नहर जो है भूमध्य सागर एवं लाल सागर को जोड़ती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, डीगो गार्सिया किस महाद्वीप महासागर का द्वीप है? तो यह है हिंद महासागर में पाया जाता है डीगो गार्सिया, ठीक है। कावेरी जल विवाद किस राज्य में स्थित है? तो कावेरी जल विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य के बीच में है। पश्चिमी घाट किस नाम से और जानी जाती है? तो ये सह्याद्रि के नाम से भी जानी जाती है पश्चिमी घाट। सबसे छोटा दिन उत्तरी गोलार्ध में कब होता है? तो 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है उत्तरी गोलार्ध में। और दक्षिणी गोलार्ध की बात करें तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन जो होता है वो 21 जून को होता है, ठीक है। 21 जून को यह दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। और सबसे छोटा दिन उत्तरी गोलार्ध में 22 दिसंबर। ये चीज़ें याद रखनी है आपको। महानदी किस खाड़ी में गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में महानदी गिरती है। कचारी जनजाति का संबंध यह है असम राज्य से, ठीक है। असम राज्य का से कचारी जनजातियों का संबंध, कचारी जनजातियां जो असम राज्य में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मदुरई में स्थित है, ठीक है। भारत की सबसे लंबी नदी का नाम गंगा नदी है, 2525 किलोमीटर लंबाई है इसकी। कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो ये आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है, ठीक है। अब आठ राज्य कौन कौन है? आठ राज्य तो मिजोरम है, त्रिपुरा है, पश्चिम बंगाल है, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। इन राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है भारत में, तो ये याद रखना है आपको। रणथंभौर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो रणथंभौर अभ्यारण्य जो है वो राजस्थान में स्थित है, ठीक है। आंसर इसका राजस्थान हो जाएगा। प्रियरी का संबंध किससे है? तो प्रियरी का संबंध जो है उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान से, ठीक है। उत्तरी अमेरिका में शीतोष्ण घास के मैदान का नाम प्रियरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे लंबा बांध बताना है। भारत का लंबा बांध पूछा गया तो यह है हीराकुंड बांध। आंसर इसका हीराकुंड बांध हो जाएगा, ठीक है। बुद्ध का एक दिन पृथ्वी के कितने दिवस के बराबर हो? तो बुद्ध का एक दिन जो है पृथ्वी के नब्बे दिनों के बराबर होता है, ठीक है। तीन महीना, तीन महीनों के बराबर बुद्ध का एक दिन होता है। लेटेराइट मिट्टी में किसकी प्रचुरता होती है? तो लेटेराइट मिट्टी में आयरन एवं सिलिका की प्रचुरता होती है। सिलिका मीन्स बालू, ठीक है, सिलिका मीन्स बालू। गारो हिल्स किस राज्य में स्थित है? तो गारो हिल्स जो है गारो खासी जयंती मेघालय में पाई जाती हैं, ठीक है। सुखना झील कहाँ पर स्थित? सुखना झील चंडीगढ़ में, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सुखना झील, सुखना झील चंडीगढ़ में स्थित है, ठीक है। जो सूखती ना हो झील उसे चंडीगढ़ में स्थित है। और ये था पचास क्वेश्चन जिस भूगोल के संबंधित, इसमें थोड़ा सा जी के स्टैटिक्स भी पार्ट आ चुके हैं। तो ओवरऑल सेशन जिसमें पचास प्लस क्वेश्चन थे, तो आप लोग अगर सेशन पसंद आए तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर भी करिए, ठीक है। सब्सक्राइब तो करिएगा अगर नए हैं तो नया अपडेट लेने के लिए। और इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी लेकर आऊँगा, तब तक के लिए थैंक यू.